हलो क्रियेटिव फ्रेंज आज का हमारा क्राफ्ट बहुत ही मौडल लिमपडाट का क्राफ्ट है जिसमें मैंने ना मौल्डेट क्ले का यूज किया है ना ही मार्बल पाउडर पेस का यूज किया है मैं हूँ चितना पड़िल और चितनास Creative Craft, चनल में आप सबका बहुत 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 स्वागत है तो फ्रेंज्स यहां पे मैंने केक कीं वेस्ट डिस का यूज़ किया है यानि की केक के नीचे का जो बेज आता है उस बेज का यूज़ करके आज का हम craft बनाएंगे इसके उपर से हम सबसे पहले plastic को remote कर लेंगे ये plastic remote होने के बाद भी इसका black part है वो वैसा कि वैसा ही है जो मेरे craft को खराब करेंगा इसलिए इसका पीछे का जो part है इसका यूज़ करके आज हम हमारा craft बनाएंगे तो friends आप देख रहे हैं कि हमने पीछे का जो ये part है उसके उपर हम color को apply करेंगे यहाँ पे मैं blue color को apply कर रही हूँ आप blue color की जगह पे कोई और color का भी यूज़ कर सकती हो लेकिन आपको यहाँ पे जो भी color यूज़ करो उसमें dark और light डो शेट का यूज़ करना है तब ही आपका craft अच्छे से ready होगा और आप acrylic color के दो कुटिंग लगाईए तब ही अच्छे से set होगा मैं यहाँ पे green colors को apply कर रही हूँ green color से मैं texture जैसा look दे रही हूँ इसके लिए मैंने hard brush का यूज़ किया है आप भी hard brush का यूज़ करके ऐसे दीरे दीरे tap करके अपने craft को एक texture दीजी तो हमारा ये craft texture लग के ready है अब मैंने यहाँ पे ये plastic sheet लिए है और इसी plastic sheet से मैं corn को ready करूंगी तो आप भी इसी तरह plastic sheet से corn को ready किजिए और इसे cello tap से secure कर लिजे तो friends हमारा ये corn अब secure होके बन के ready हो गया है इसमें मैं marble powder का यूज़ नहीं करने वाली मैं यहाँ पे acrylic wall putty जो बाजार में readyment मिलती है इसी का यूज़ करके आज का हम model limpenat का craft बनाने वाले है तो friends आप देख रहे है कि मैं यही wall putty का use करके इस corn में इसी wall putty को fill कर रही हूँ तो friends आप beginners है और आपको wall putty की paste बनाना नहीं आता तो आपको यही acrylic wall putty का use करना चाहिए इससे हमारा craft है वो बहुत ही अच्छा बनता है और साथ में हम कौन से काम करते है तो यह काम कौन है वो बहुत ही आसानी से चलता है और हमारा craft है वो बिगड़ता नहीं है तो आप पीछे से इस तरह से इस कौन को secure कर लिजिए ताकि हम जब काम करे तब हमारा craft कराब ना हो और पीछे से paste ना निकले तो हमारा कौन ready है अब हम इसके उपर design को draw कर लेंगे यहाँ पे मैंने एक tree की branch को draw किया है यानि की branch वाले leaves को यहाँ पे draw किया है और इसे leaves के उपर में wall putty कौन से outlining को यहाँ पे ready कर रहे हैं तो friends आप beginners है या तो आप कौन से पहली बार काम कर रहे है तो आपको थोड़ी से practice करने चाहिए इसके बाद ही craft के उपर आपको काम करना चाहिए तो friends आप दीरे दीरे करके बहुत ही ध्यान से इस तरह से design को draw किजिए कौन को पिल्कुल भी खीचे नहीं इसे बहुत ही smoothly और दीरे दीरे चलाईए आप जो कौन को खीचेगे तो आपकी design crack हो जाएगी और आपका craft खराब हो जाएगा तो यहाँ पे हमें एकदम गोल वाली outlining चाहिए इसके लिए आपको बहुत ही ध्यान से और थोड़ा उपर रखके कौन से काम करना चाहिए तो आप देख रहे हैं कि हमने ये सभी leaves के उपर outlining लगा दी है और हमारे ये leaves outlining लगके ready हो गए है तो फ्रेंज आप तो जानती है कि इस Monday को यानि कि 16 October को मेरा लिमपनाट का full course की वीडियो आने वाली है तो फ्रेंज आप इस वीडियो को सोंवार मंडे को साड़े बारा बजे देखना बिल्कुल भी ना भूले क्योंकि इसमें मैंने लिमपनाट में जो चीजे यूज होती है इसमें कौन सा कलर यूज दता है कौन सी कले यूज होती है हम कौन से बेज का यूज करते है इन सभी की information मैंने इन वीडियो में दी हुई है तो हमारे लिव्स भी वाइट कलर लगके रेडी हो गए है और वाइट कलर लगने के बाद तो मेरे लिव्स वाला क्राफ्ट बहुत ही ब्यूटिफुल सा लग रहा है अब हम इसके अंदर फैविकोल से छोटे-छोटे mirrors को round ship की mirrors को यहाँ पे फिल करेंगे पेस्ट करेंगे मैंने सबसे छोटी size के जो mirrors आते है इनका use इस craft में किया है और one by one में इन mirrors को यहाँ पेस्ट करती जा रहे हो तो friends आपको सबी leaves के अंदर ये छोटे छोटे mirrors को ही पेस्ट करना है आपको कहीं पर भी gap नहीं छोड़नी है तो आप देख रहे हैं कि हमारा ये modern limpen art का art piece यहाँ पे बन के ready हो गया है और ये पूरे leaves में मैंने सबी mirrors को fill कर दिया है तो friends आपको मेरा ये modern limpen art का ये art piece ये craft कैसा लगा वो मुझे comment box में comment करके ज़रूर बताना अच्छा लगा हो तो मेरी वीडियो को like कीजिए, share कीजिए, मेरी चैनल को subscribe कीजिए मिलते हैं 16 तारिक मंडे को